जय माता दी दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2024 में गणेश चतुर्थी कब है, जिसे विनायक चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। तो साल 2024 में गणेश चतुर्थी कब होगा, उसकी दिनांक व तिथि बताएंगे, पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे, पूजा की विधि बताएंगे, गणपति बप्पा को कब विसर्जन किया जाता है उसकी भी जानकारी देंगे। साथ ही साथ हम बताएंगे कि गणेश चतुर्थी के दिन चंद्र दर्शन क्यों वर्जित है और चंद्र दर्शन अगर हो जाए तो उससे छुटकारा पाने के लिए क्या करना चाहिए। संपूर्ण जानकारी साल 2024 के गणेश चतुर्थी से जुड़ी हम इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। इससे यह होगा कि आने वाले इसी तरह के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। गणेश चतुर्थी का त्योहार भगवान गणेश के जन्म उत्सव के रूप में मनाया जाता है। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को भगवान गणेश का जन्म हुआ था। यह त्योहार गणेश चतुर्थी से प्रारंभ होकर अनंत चतुर्दशी को समाप्त होता है। गणेश चतुर्दश गणेश चतुर्थी के दिन लोग धूमधाम से बप्पा को घर में लाते हैं, स्थापित करते हैं एवं अनंत चतुर्दशी के दिन उनका विसर्जन करते हैं। चलिए जानते हैं साल 2024 में गणेश चतुर्थी की दिनांक व तिथि। तो वैसे तो चतुर्थी तिथि प्रारंभ हो जाएगी 6 सितंबर को दोपहर तीन बजकर एक मिनट पे, जो कि 7 सितंबर को शाम पाँच बजकर सैंतीस मिनट पे समाप्त होगा। लेकिन उदया तिथि मान्य होने के कारण गणेश चतुर्थी 7 सितंबर को मनाया जाएगा। बात करें पूजा के शुभ मुहूर्त की, यानी कि गणेश स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है, तो गणेश स्थापना का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। आप गणपति बप्पा को अगर गणेश चतुर्थी के दिन अपने घर में विराजमान करते हैं तो आप एक दिन, पाँच दिन, तीन दिन, सात दिन, दस दिन, ग्यारह दिन तक आप उनको अपने घर में रख सकते हैं। इस अवधि के बाद मूर्ति को पानी में विसर्जित कर दिया जाता है। कुछ लोग अनंत चतुर्दशी के दिन गणपति बप्पा को विसर्जित करते हैं तो साल 2024 में अनंत चतुर्दशी 16 सितंबर को मनाया जाएगा। चलिए बात करते हैं चंद्र दर्शन वर्जित समय का। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को गणेश चतुर्थी को कलंक चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। धर्मशास्त्रों में ऐसा कहा जाता है कि इस रात को चांद के दर्शन करने पर भविष्य में झूठा कलंक लगने का डर रहता है। अगर इस दोष से बचना है तो चंद्रमा के दर्शन नहीं करना चाहिए।
अगर गलती से आपने चंद्रमा के दर्शन कर लिए तो आप घबराए नहीं। दोष दूर करने के लिए गणपति की पूरे विधि विधान से पूजा करें, किसी गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को दान करें या उनकी सहायता करें। भविष्य में लगने वाले कलंक से बचने के लिए एक मंत्र होता है, उसका जाप करना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में सुख समृद्धि आएगी। चलिए बात करते हैं गणेश चतुर्थी की पूजा की विधि की। तो सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर नए वस्त्र धारण करें। उसके बाद गणपति बप्पा को अपने घर में लाएं। उत्तर पूर्व दिशा में आपको गणेश जी की मूर्ति को स्थापित करना है। विधि विधान से शुभ मुहूर्त देखकर पूजा करना है, अर्चना करना है, धूप दीप जलाना है। गणेश जी की मूर्ति को शुद्ध घी, सिंदूर, हल्दी और चंदन का श्रृंगार करना है। गणेश जी को जनेऊ पहनाना है, फल फूल अर्पित करना है एवं मोदक और लड्डुओं का भोग लगाना है और अंत में कपूर जलाकर गणेश जी की आरती करना है। सुबह शाम ऐसे ही जितने दिन तक आप घर में गणपति बप्पा को स्थापित रखेंगे उतने दिनों तक सुबह शाम आपको आरती करनी होगी, मंगल करनी होगी और एवं भोग लगाना होगा। इसके बाद आप गणपति बप्पा को पानी में विसर्जन कर दे ढोल बाजे के साथ। तो ये मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दी। चलिए जानते हैं कि साल 2024 में गणेश चतुर्थी के दिन चंद्र दर्शन वर्जित समय क्या होगा। तो चंद्र दर्शन वर्जित समय का डिटेल्स मैं स्क्रीन पे दे रही हूँ, आप ध्यान से देख लें। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.